Welcome to our channel Fantasy Fortune. इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Bangladesh versus India second ODI match जो खेला जाएगा शेरे बांग्ला स्टेडियम ढाका में। क्या हो सकती है पॉसिबल प्लेइंग इलेवन, क्या रहेगी स्मॉल लीग की टीम, ग्रैंड लीग की क्या टीम्स रहने वाली है, सब हम इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। सब पूरी वीडियो देखिएगा, मजा आने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू की। सो शेरे बांग्ला स्टेडियम में मैच खेला जाएगा। अभी तक यहाँ पर 113 वनडे मैचेस खेले गए हैं, जिसमें चेजिंग टीम जो है वो 60 बार मैच जीती है और तिरपन बार बैटिंग फर्स्ट करते हुए टीम। और जो एवरेज फर्स्ट इनिंग का स्कोर रहता है वो 228 का रहता है और हाईएस्ट यहाँ पर इंडिया ने बनाया हुआ है 370 और जो लोएस्ट है वो बांग्लादेश का है अट्ठावन। जो पहला मैच हुआ था वो भी यहीं पर हुआ था और उसमें हमने देखा था कि रन मेकिंग जो है ना इतनी आसान नहीं थी। इंडिया भी जो है एक सौ छियासी पे ही ऑल आउट हो गई थी और बांग्लादेश ने भी वो मुश्किल से ही रन बनाए थे। लेकिन फिर भी जब इंडिया की बैटिंग आई सो रन मेकिंग थोड़ी सी डिफिकल्ट थी, लेकिन मोस्टली जो प्लेयर्स हैं वो कहीं ना कहीं विकेट थ्रो करके गए या फिर आप कह सकते हैं कि उतना अच्छा टेम्परामेंट नहीं था। विराट का कैच बहुत अच्छा पकड़ा गया, लेकिन ओवरऑल जो है इंडिया की बैटिंग इतनी अच्छी नहीं थी। बट एटलीस्ट यहां पर इतना भी बेकार विकेट नहीं था कि एक सौ छियासी बने, सो कम से कम ढाई सौ रन तो यार बनने ही बनने चाहिए थे। सो इंडिया की उतनी अच्छी बैटिंग नहीं थी, बट फिर भी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि यहां पर बड़े रन भी देखने को मिल सकते हैं अगर इंडिया की दोबारा बैटिंग आती है और अच्छी बैटिंग करी जाए। सो दो सौ सत्तर रन तक भी मुझे लगता है इंडिया आराम से बना सकती है। अगर आप लोग हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप हमारे साथ टेलीग्राम चैनल पर जरूर जुड़ जाइएगा। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, Fantasy Fortune के नाम से है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, साथ के साथ मैं कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा, उसी के थ्रू जुड़िएगा। सर्च करके मत जुड़ना क्योंकि फेक चैनल्स काफी सारे हैं हमारे नाम के। और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसी वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो बात करते हैं प्लेइंग इलेवन की। सो इंडिया की तरफ से एक चेंज हो सकता है, अगर अक्षर पटेल फिट हो जाते हैं सो वो शाहबाज अहमद की जगह खेलते हुए नजर आ जाएंगे। कुलदीप सेन लास्ट मैच खेले थे, थोड़े एक्सपेंसिव थे बट विकेट निकाल के गए थे, सो मुझे लगता है टीम उन्हें एक और मौका दे सकती है। अदरवाइज उनकी जगह उमरान मलिक को भी खिलाया जा सकता है, बट मुझे लगता है एक मौका जो है कुलदीप सेन को और मिलेगा। सो या तो अगर यहाँ पर जो एक चेंज हो सकता है वो है अगर अक्षर पटेल फिट होते हैं तो वो शाहबाज की जगह आ सकते हैं, अदरवाइज इंडिया सेम इलेवन के साथ भी जा सकती है। बात करते हैं यहाँ पर बांग्लादेश की। सो बांग्लादेश यार विन करके आ रही है, सो कोई रीजन नहीं है इनके पास चेंजेस करने का। सो मुझे लगता है सेम प्लेइंग इलेवन के साथ टीम उतरने वाली है। इंडिया की तरफ से रोहित शर्मा ओपन करेंगे यहाँ पर शिखर धवन के साथ। लास्ट मैच में अच्छे टच में नजर आ रहे थे रोहित शर्मा, जितनी देर खेले लग रहा था अच्छी इनिंग खेल सकते हैं, बट फिर शाकिब ने इनको आउट कर दिया था। एक अच्छी पिक बन जाते हैं स्मॉल लीग में, ग्रैंड लीग में आप इन्हें कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। शिखर धवन आपके लिए कल के मैच में एक अच्छी पिक बनेंगे क्योंकि थोड़े से अनलकी रहे थे कि बॉल जो है रिवर्स मारने गए, वही बेकार शॉट खेला और किस्मत ने साथ नहीं दिया और डंडी पे बॉल लग गई, हाथ हाथ वगैरह पे लग के, ठीक है ना। तो भाई शिखर धवन एक ऐसा खिलाड़ी है जो वनडे में बड़ी इनिंग खेल सकता है, तो ग्रैंड लीग में आप इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं और दोनों को आप स्मॉल लीग में जरूर अपनी टीम में रख सकते हैं। विराट कोहली अनलक्की थे, बहुत ही तगड़ा कैच इनका पकड़ा गया था। आ, मुझे लगता है कि कल के मैच में अच्छा कर सकते हैं और एक अच्छी बड़ी इनिंग खेल सकते हैं, तो स्मॉल लीग में आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। श्रेयस अय्यर की बात करें, श्रेयस अय्यर अब देखो खेल ये सभी ठीक रहे थे, लेकिन वही है कि किसी ने भी रिस्पॉन्सिबल वाला जो है इनिंग्स नहीं खेला। यहाँ पर जो है श्रेयस अय्यर भी जितनी देर खेले वो अच्छे टच में नजर आ रहे थे, फिर अचानक से आउट हो गए। और यहाँ पर जो है चौबीस रन बनाए थे लास्ट मैच में इन्होंने और अच्छे टच में नजर आ रहे थे। सो ये आपके लिए गेम चेंजर पिक बन सकती है अगर इंडिया पहले बैटिंग करती है उस केस में, ठीक है ना, चेजिंग में नहीं, बैटिंग अगर इंडिया की पहले आती है तो श्रेयस अय्यर कल के मैच में गेम चेंजर पिक बन सकती है। केएल राहुल सबसे अच्छा खेले थे कल लास्ट मैच में, तिहत्तर रन की पारी खेली थी, प्लस विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं यहाँ पर। तो आपके लिए अगर देखो वही बात है, अगर आपको लगता है कि इंडिया इस मैच में भी जो है आ, आ, इनके विकेट्स गिर जाएंगे जल्दी जैसे लास्ट मैच में हुआ था, तो आप केएल राहुल को ले सकते हो। लेकिन KL Rahul third down batting कर रहे हैं जो काफी नीचे है इंडिया और बांग्लादेश के मैच के अकॉर्डिंग, लास्ट मैच अगर हम छोड़ दें तो, तो क्योंकि यही एक दो पिक ही है, बाकी हद तक अब कैप्टन सबका सेम होगा स्मॉल लीग में और एक से दो ऑप्शन ही है जो आपको जो डिफरेंशियल बनेंगे, तो वो केएल राहुल के ऊपर है। अगर आपको लगता है केएल राहुल अपनी टीम में जरूर रख सकते हैं, अगर आपको लग रहा है कि टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा, अदरवाइज आप श्रेयस अय्यर के साथ भी या टॉप ऑर्डर के साथ भी आप जा सकते हैं। वॉशिंगटन सुंदर एक अच्छी पिक बन जाते हैं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कंट्रीब्यूशन करते हैं। लास्ट मैच में भी विकेट निकाले थे, दो विकेट निकाल गए। आप सरप्राइजिंगली इन्हें ज्यादा ओवर कराए नहीं गए, पांच ओवर कराए गए। मुझे लगता है अच्छी बॉलिंग करी थी और ओवर भी इनसे करवाए जा सकते थे, तो एक आपके लिए अच्छी पिक बन जाते हैं। ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन ट्राई कर सकते हैं। शाहबाज अहमद है, ज्यादा कुछ खास किया नहीं था, सो ग्रैंड लीग में ही रिकमेंड करूंगा, स्मॉल लीग में आ, रिस्की रहेंगे। आ, अक्षर पटेल खेलते हैं, उनको आप स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हो। शार्दुल ठाकुर ने कमाल की बॉलिंग करी थी, विकेट आ, एक ही मिला था लेकिन अच्छी बॉलिंग कर रहे थे, आ, अच्छे टप्पे पे डाल रहे थे, सो आपके लिए एक अच्छी और डिफरेंशियल पिक बन जाएगी। ज्यादा लोग ट्राई नहीं करेंगे, बट ये लास्ट मैच में बॉलिंग काफी अच्छी कर रहे थे, रन जल्दी से दे नहीं रहे थे, तो मेरे हिसाब से एक अच्छी पिक बन सकते हैं। दीपक चाहर की बात करें, बांग्लादेश का एक ग्राउंड वैसा ग्राउंड नहीं है जहां पर बॉल लहराती है, तो स्टार्टिंग के ओवर्स में विकेट निकाल सकते हैं। लास्ट में भी वही हुआ, आते ही विकेट निकाला था, उसके बाद इतनी कुछ खास बॉलिंग नहीं करी, एंड में रन थोड़ी पिटाई भी हुई थी एंड में फिर। तो दीपक चाहर जो है आप कंसीडर कर सकते हो, लेकिन स्टार्टिंग के ही अगर इंडिया पहले बॉलिंग करती है उस केस में ज्यादा बेटर रहेंगे, चेजिंग में उतने इफेक्टिव नहीं है, बट ये लोअर ऑर्डर में बैटिंग भी कर लेते हैं। सिराज इंपॉर्टेंट रहेंगे आपकी टीम में, होने ही होने चाहिए क्योंकि लास्ट मैच में बॉलिंग बहुत अच्छी करी थी और रिसेंटली काफी अच्छी बॉलिंग कर रहे हैं, सो मस्ट हैव पिक बन जाते हैं स्मॉल लीग में। कुलदीप सेन जो है दो विकेट निकाल के गए, पांच ओवर करे थे, थोड़ी पिटाई भी हो रही थी। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। प्रॉब्लम क्या है, इंडिया छह बॉलर के साथ उतर रही है, तो ऐसे में ना कुलदीप हो गया, यहाँ पर शाहबाज हो गया, वॉशिंगटन सुंदर हो गया, इनके ओवर कटने के चांसेस रहते हैं, क्योंकि जहां तक है चाहर, सिराज और शार्दुल ठाकुर तो अपने डिसेंट ओवर करने ही वाले हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करते हैं, सो रोहित शर्मा है, धवन है, यहाँ पर विराट कोहली, के एल राहुल, वॉशिंगटन सुंदर, ठाकुर और सिराज, आप इनमें से स्मॉल लीग के प्लेयर कंसिडर कर सकते हैं। इस मैच में होने वाला है तीस हजार रुपए का फ्री गिव अवे। कहां पर होगा? होगा विजन इलेवन पे, क्योंकि यहाँ पर डेली फ्री गिव अवे होते ही होते हैं। सो फ्री में खेलो और लोएस्ट एंट्री फीस होती है, तो चाहे आप लो इन्वेस्टर है, हाई इन्वेस्टर है, आपकी काफी सेविंग हो जाएगी। आप अगर आपके पास ऐप नहीं है विजन इलेवन ऐप, तो डाउनलोड कर लो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। FORTUNE REFER CODE है F O R T U N E, उसके थ्रू डाउनलोड कर लेना। बात करते हैं बांग्लादेश की। सो नजमुल शंतु ओपन करेंगे यहाँ पर लिटन दास के साथ। शंतु जो है ज्यादा लास्ट मैच में आते ही आउट हो गए थे, दो मैच खेले इंडिया के अगेंस्ट, सिर्फ सात ही रन बनाए हैं। ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो क्योंकि ओपन करते हैं, सो ओपनर प्लेयर आपके लिए हमेशा एक अच्छी पिक बन सकती है ग्रैंड लीग में, अगर उन्हें लोग नहीं ले रहे हैं, इनका सिलेक्शन नहीं है। आ, उतने देखो उतने कुछ खास फॉर्म में तो है नहीं, लेकिन फिर भी आ, ओपन करते हैं, सो ग्रैंड लीग में तो as a normal player consider कर सकते हो। आ, लिटन दास आपके लिए एक अच्छी सेफ पिक बन जाती है इंडिया के अगेंस्ट, जो है चालीस के औसत से खेलते हैं, लास्ट मैच में भी इतने करके गए थे, तो आपके लिए एक सेफ पिक बैटिंग सेक्शन में लिटन दास बन जाते हैं। अनामुल हक है, अनामुल हक जो है ठीक डिसेंट प्लेयर है, इंडिया के अगेंस्ट जो है चौंतीस का एवरेज भी रखते हैं, इनको भी आप ग्रैंड लीग में कंसीडर कर सकते हो। अगर रिस्क लेना है स्मॉल लीग में तो लिटन दास की जगह रिस्क लिया जा सकता है, बट वो थोड़ा बड़ा रिस्क होगा, तो अगर आप ऐसा कर रहे हैं तो एटलीस्ट 25 मेंबर, 11 मेंबर उस टाइप के कॉन्टेस्ट आप खेल सकते हैं। शाकिब उल हसन लास्ट मैच में हमारी टीम के कैप्टन थे, पांच विकेट लेकर गए, उनतीस रन बनाकर गए, तो भाई इंपॉर्टेंट रहेंगे इस मैच में भी, कैप्टन वाइस कैप्टन की सबसे बेस्ट चॉइस बन जाते हैं स्मॉल लीग में। यहाँ पर मुश, मुशफिकुर रहीम है, देखो रहीम एक आपके लिए अच्छी पिक बन सकते हैं क्योंकि इस टीम के काफी इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं, प्लस विकेट कीपिंग करते हैं। आ, काफी लोग जो है कल के मैच में केएल राहुल को जो है लेंगे, लेकिन केएल राहुल हर मैच ऐसा नहीं होगा कि इंडिया का टॉप ऑर्डर कोलैप्स करेगा बांग्लादेश के अगेंस्ट, तो मुशफिकुर रहीम भी जो है आपके लिए एक अच्छी डिफरेंशियल पिक स्मॉल लीग में बन सकते हैं। महमूदुल्लाह है, बढ़िया प्लेयर हैं, अच्छे बैट्समैन हैं, बैटिंग काफी नीचे करते हैं और बॉलिंग कर नहीं रहे हैं, तो ग्रैंड लीग में सजेस्ट करूंगा, स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की बन जाते हैं, लेकिन प्लेयर काफी अच्छे हैं। आफिफ हुसैन जो है ये भी प्लेयर अच्छे हैं, रिकॉर्ड अच्छा रखते हैं, लेकिन बैटिंग काफी नीचे अगेन, सो उतने मौके मिलते नहीं है, तो बांग्लादेश की तरफ से वो प्लेयर हम प्रेफर करेंगे जो ऑलराउंडर थोड़ी एबिलिटी हमें दे सकें। सो अगेन स्मॉल लीग में थोड़े से रिस्की हैं, ग्रैंड लीग में एज अ नॉर्मल प्लेयर अगर मल्टीपल टीम्स लगा रहे हो तो उनमें आप रोटेट इन प्लेयर्स को कर सकते हैं। मेहंदी हसन जो है इंपॉर्टेंट रहेंगे, लास्ट मैच में काफी कम सिलेक्शन था, हमारी टीम में ये भी थे, सो आराम से लास्ट मैच विन हुआ था, सो उम्मीद है ये भी विन होएगा।
तो मेहंदी हसन जो है आपके लिए एक अच्छी पिक बन जाएंगे, ओवर भी करते हैं, बैटिंग भी करते हैं, हर किसी के टीम में होगा। आप स्मॉल लीग में चाहे तो वाइस कैप्टन कर सकते हैं, ग्रैंड लीग में आप इनको कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। हसन महमूद जो है फास्ट बॉलिंग करते हैं, लास्ट मैच में पिटाई भी हुई थी, इतनी कुछ मदद मिल नहीं रही थी, तो ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में नहीं, रिस्की रहेंगे। इबादत हुसैन ने काफी अच्छी बॉलिंग करी थी, लास्ट मैच में चार विकेट निकाल के गए थे। सो अगर इंडिया, अगर यहाँ पर बांग्लादेश की आती है पहले बॉलिंग, ठीक है ना, बॉलिंग अगर इनकी आ जाती है पहले, सो आप इबादत हुसैन को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। एक डिफरेंशियल पिक जो बन सकती है जिनको इग्नोर करेंगे लोग वो है मुस्तफिजुर रहमान। इंडिया के अगेंस्ट आठ मैच में बीस विकेट निकाले हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला आ, मिला और इबादत हुसैन को चार मिले, तो हर कोई जो है इबादत हुसैन को लेगा। लेकिन अगर आप रिस्क लेने की क्षमता रखते हैं और बांग्लादेश पहले बॉलिंग करती है, सो आप रहमान को अपनी टीम में जरूर रख सकते हैं। इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करें, सुलिटन दास, शाकिब, रहीम, यहाँ पर मेहंदी हसन, रहमान और यहाँ पर इबादत हुसैन जो है टीम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। बात करते हैं small league captain vice captain की, सो शाकिब सबसे सेफेस्ट ऑप्शन बन जाएंगे कैप्टन के। यहाँ पर विराट कोहली है, मेहंदी हसन है या इवन धवन के साथ भी आप जा सकते हैं। बात करते हैं ग्रैंड लीग में, सो रोहित शर्मा, श्रेयस अय्यर, शिखर धवन और वॉशिंगटन सुंदर ये प्लेयर्स हैं जिनको आप ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आप कर सकते हैं। चलिए क्रिएट करते हैं अपनी स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की टीम्स। विकेट कीपिंग सेक्शन में दो ऑप्शन आ जाते हैं, केएल राहुल हैं और रहीम हैं, दोनों ही अच्छे हैं। केएल राहुल लास्ट मैच काफी अच्छा खेल के आ रहे हैं, सिलेक्शन हाई है, सो इनके साथ भी जा सकते हैं। रहीम एक डिफरेंशियल पिक बन सकते हैं। अभी के लिए बैटिंग सेक्शन में चलते हैं। सो बैटिंग सेक्शन में मैंने क्या किया है, यहाँ पर विराट कोहली को लिया है, यहाँ पर रोहित शर्मा को भी लिया है, मैंने धवन को भी अपनी टीम में रखा है। सो इंडिया का मैं टॉप थ्री जो है वो लेकर जाना चाहता हूँ। अब यहाँ से आप चाहें तो लिटन दास भी ले सकते हैं, यहाँ पर आप श्रेयस अय्यर को भी ले सकते हैं बैटिंग फर्स्ट करते हुए। तो अगर आती है इंडिया की पहले बैटिंग, सो आप केएल राहुल को भी कंसीडर कर सकते हैं या फिर श्रेयस अय्यर को भी आप कंसीडर कर सकते हैं। कहीं ना कहीं ये काफी इंपॉर्टेंट रोल पिक बन जाएगी कि आप किसको पिक करते हैं। मैंने यहां पर अभी के लिए श्रेयस अय्यर को पिक करा है, आप चाहें तो श्रेयस अय्यर की जगह केएल राहुल या लिटन दास को भी आप पिक कर सकते हैं। तो मैंने यहां पर रहीम को पिक कर लिया है। बात करते हैं ऑलराउंडर सेक्शन में, तो तीन ऑलराउंडर मस्ट have बन जाते हैं, वो है सुंदर भी अच्छा कर रहे हैं, मेहंदी हसन और यहाँ पर शाकिब उल हसन, तीनों को मदद मिलेगी बॉलिंग से और बैटिंग से भी कॉन्ट्रीब्यूशन कर लेते हैं, तो तीनों को हमने अपनी टीम में रख लिया है। महमूदुल्लाह को ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो, अक्षर पटेल खेलते हुए नजर आए तो आप इन्हें स्मॉल लीग में भी कंसीडर कर सकते हैं। शाहबाज अहमद का सिलेक्शन काफी कम है, प्लेयर अच्छे हैं, ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर सिराज को मैंने अपनी टीम में रखा है, शार्दुल ठाकुर को रखा है, यहाँ पर चहर के साथ भी आप जा सकते हैं, चहर भी एक ऑप्शन बन जाते हैं, इबादत हुसैन एक ऑप्शन है, तो आप इनके साथ भी जा सकते हैं। लेकिन हमने यहाँ श्रेयस अय्यर को क्योंकि लिया, टॉप फोर को हम ले रहे हैं, तो यहाँ पर हम चहर को नहीं ले पाएंगे। अगर आपको लेना है तो आप ठाकुर की जगह स्ट्रेट अवे ले सकते हैं। यहाँ पर इंडिया की तरफ से कुलदीप सेन भी एक ऑप्शन है। मैंने अभी के लिए इबादत हुसैन को अपना फाइनल प्लेयर लिया है, आप चाहें तो यहाँ पर रहमान को भी ले सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक बैट्समैन को कम करके, सपोज श्रेयस अय्यर को कम करके आप ये भी कर सकते हैं, अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आती है तो आप दीपक चहर या फिर कुलदीप सेन में से किसी एक को ले सकते हैं, फिर यहां से आप लिटन दास को भी ले पाएंगे। अगर इंडिया की पहले बॉलिंग आती है तो आप इस कॉम्बिनेशन के साथ भी जा सकते हैं। लेकिन अभी के लिए मैंने यहाँ पर अपनी टीम में श्रेयस अय्यर को रखा है। सो यहाँ इबादत आ गए हैं और यहाँ पर आ गए हैं श्रेयस अय्यर। सो ये बन जाती है हमारी स्मॉल लीग की टीम। एक से दो चेंज हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन टॉस। तो फाइनल टीम आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगी, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसी के थ्रू जुड़ना है। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें, शाकिब को कैप्टन किया है, वाइस कैप्टन मैंने विराट कोहली को किया है। यहाँ पर सुंदर को भी कर सकते हो, मेहंदी हसन को कर सकते हो, आ, सिराज को कर सकते हो, रोहित शर्मा या फिर धवन के साथ भी आप जा सकते हैं। सो ये बन जाती है स्मॉल लीग की टीम। दो टीम्स क्रिएट करी हैं ग्रैंड लीग की। सो अगर टीम नंबर वन की बात करें सो ये बन जाती है टीम नंबर वन। इसमें जो कॉम्बिनेशन बताया था अभी आपके लिए, अगर बैटिंग फर्स्ट आती है बांग्लादेश की, सो उस हिसाब से तो इसमें हमने कुलदीप सेन को भी रखा है, शाकिब को कैप्टन रखा है, वाइस कैप्टन हमने धवन को रखा हुआ है। टीम टू की बात कर लेते हैं। तो टीम टू में हमने क्या किया है कि धवन को ड्रॉप किया है, यहां पर केएल राहुल को लिया है, विराट को कैप्टन किया है, श्रेयस अय्यर को हमने वाइस कैप्टन किया हुआ है। अगर इंडिया की पहले बैटिंग आती है तो इस कॉम्बिनेशन के साथ ग्रैंड लीग आप खेल सकते हैं। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई है। पसंद आई है तो लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करके बताओ आपके हिसाब से कल का मैच कौन जीतने वाला है और बेस्ट परफॉर्मेंस आपके अकॉर्डिंग कौन देगा। साथ के साथ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए, जैसे वीडियो आएगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगी। See you guys in my next video.